Namaskar Dosto, मैं हूं नीरज और आपकी apniekaksha में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग पुराने सीरीज जिसमें यूनिवर्सिटी के पूछे हुए क्वेश्चंस जो है कर रहे हैं, उसी के क्रम में ये अगला वीडियो है और इसमें हम लोग जो है Unit 4 का क्वेश्चन नंबर 5 ना लेके आए हैं। इससे पहले हम लोगों ने बहुत सारे वीडियोस यूनिट 1, 2, 3 के बनाए हुए हैं, उसकी प्लेलिस्ट है, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां पर चाहें तो उसको जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो देखिए इस क्वेश्चन में आ, क्या कहा गया है, और 25 kilowatt 250 volt DC shunt generator has armature and the field resistance. तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए ना, जनरेटर का पावर दिया गया है और ध्यान देना है आगे क्वेश्चन में देखेंगे तो मोटर की भी बात की जाइए, तो इसका मतलब ये हुआ कि हमको मोटर और जनरेटर को थोड़ा सेपरेट करके चलना पड़ेगा। इसलिए हम यहाँ पे जो पावर ले रहे हैं मोटर के लिए, उसको जनरेटर के लिए ना शुरुआत में जो दिया है उसको हम पी जी लिख देंगे ना, जी फॉर जनरेटर। तो वो कितना है 25 किलो वाट, यानी कि 25 into ten to the power 3 watt. इसको वाट में चेंज कर लिया। इसका वोल्टेज भी दिया हुआ है, V बराबर कितना है 250 वोल्ट। फिर आगे कह रहे हैं कि आपका armature and the field resistance है साथ, तो आर्मेचर रेजिस्टेंस जो दिया हुआ है वो कितना है 0.06 ओम, और फील्ड रेजिस्टेंस जो दिया हुआ है यानी कि आर एस एच ये दिया हुआ है 100 ओम। फिर कह रहे हैं कि determine the armature power developed when working as ना, यानी कि आर्मेचर पावर डेवलप्ड पूछा गया, चाहे वो मोटर हो या जनरेटर, दो केस हैं। क्यों? क्योंकि फर्स्ट केस में कहा गया है जनरेटर डिलीवरिंग 25 किलोवाट आउटपुट और motor taking 25 kilowatt input. तो यानी कि दोनों केस में हमको पावर डेवलप्ड calculate करना है। तो पावर डेवलप्ड क्या होता है उसको समझने के लिए मैं एक बार यहाँ पहले जनरेटर का केस है तो जनरेटर का डायग्राम बनाता हूँ। हाँ, अगर आप डायग्राम बनाएंगे तो आपको काफ़ी कुछ चीज़ें जो हैं वो आसान से दिखने लगेगी। तो जनरेटर का डायग्राम देखिए, ये मैं बना रहा हूँ। तो ये आपका आर्मेचर हो गया, शंट जनरेटर है तो शंट वाइंडिंग बना दी जाएगी, और जनरेटर है तो डेफिनेटली जो है ये आउटपुट देगा, तो आउटपुट पे आपको यहाँ पे क्या लगाना है, लोड, ये लोड लगा दिया जाएगा। तो इसके अक्रॉस का जो वोल्टेज है वो है आपका V। उसके बाद यहाँ पर जो करंट होती है उसको I L load current बोलते हैं। फील्ड में जो करंट है उसको I S H, resistance को आर एस एच, आर्मेचर का जो रेजिस्टेंस होगा उसको आर ए, और यहाँ पर जो करंट बाहर आएगी उसको आई ए, और यहाँ पर जो generated emf होगा ई जी उसको बोलेंगे ना। तो यहाँ पर जो पहला केस पूछा गया ना कि पावर डेवलप्ड, तो पावर डेवलप्ड जो होगा जनरेटर के केस में हम उसको लिख लें पावर डेवलप्ड बराबर पावर डेवलप्ड का मतलब हुआ कि कितना पावर उसने डेवलप किया, तो डेवलपमेंट कहाँ होगा, आर्मेचर में ही होगा। तो उसका फॉर्मूला क्या होगा, यहाँ पे हो गया वोल्टेज है ईजी और करंट है उसकी आई ए, यानी कि ईजी इंटू आई ए हमको निकालना है जनरेटर के केस में। अब हम देखेंगे कि क्या क्या वैल्यू दी गई है। तो देखिए, तो जनरेटर के केस में हमको सबसे पहले जो है ईजी और आईए दो की चीज़ों की बात करनी है। तो आईए कैसे निकलेगा, मैं क्यों बोल रहा हूँ आईए निकालने के लिए पहले, क्योंकि ईजी का जो फॉर्मूला होता है, अगर यहाँ से अगर आप देखा हो, अगर थ्योरी ध्यान से पढ़ी हो, तो ईजी इक्वल टू होता है V plus I A into R A, यानी कि आईए तो चाहिए ही। तो सबसे पहले हमारा काम क्या होगा कि हम आईए की वैल्यू calculate करेंगे। तो लिखेंगे machine machine run as generator, और उस समय हम देखेंगे तो आईए की जो वैल्यू होगी I A is equal to I L plus I S H. हम यहाँ पे फॉर्मूला याद भी रख सकते हैं या इस डायग्राम से हमको दिख भी जाएगा कि जो आई ए है वो दो भाग में बट गया है, I L plus I S H. तो अब यहाँ पर I L की जो वैल्यू होगी वो होगी आपका जो भी यहाँ पे पावर दिया है वो डिवाइडेड बाई वोल्टेज। तो पावर कितना है आपका पच्चीस हज़ार है, तो twenty five thousand divided by voltage कितना है दो सौ पचास वोल्ट प्लस I S H कितना होगा, तो इसके अक्रॉस का वोल्टेज, यहाँ पे शंट के अक्रॉस का वोल्टेज डिवाइडेड बाई उसका रेजिस्टेंस। तो वोल्टेज कितना है ढाई सौ और रेजिस्टेंस कितना है आपका सौ, तो आप यहाँ पे लिखेंगे दो सौ पचास बटा सौ। तो ये आपको जो है फार्मूला मिलेगा और इसको सॉल्व करेंगे तो वैल्यू मिल जाएगी। तो हमें वैल्यू मिल गई एक सौ दो दशमलव दो पाँच ना, ये हमें करंट की वैल्यू मिल गई है आर्मेचर की। तो अब हम यहाँ पे ईजी की वैल्यू calculate कर सकते हैं। तो हम लिखेंगे since E G is equal to V plus I A into R A, और वी की वैल्यू है 250 प्लस आई ए हमने निकाला एक सौ दो दशमलव दो पाँच इंटू आर ए की जो वैल्यू न्यूमेरिकल में ऑलरेडी दी है जीरो पॉइंट जीरो सिक्स, तो वो वैल्यू भी हम यहाँ पे रख देंगे और इसको सॉल्व करेंगे तो हमें वैल्यू मिलेगी 256.135 वोल्ट। तो इस तरीके से हमको जो है ईजी की वैल्यू मिल गई है। अब हमें पता है कि पावर डेवलप्ड होता है ईजी इंटू आई ए, दोनों वैल्यू calculate कर चुके हैं, तो हम अब पावर डेवलप्ड calculate कर सकते हैं। तो देखिए मैंने फॉर्मूला लिख लिया, पावर डेवलप्ड बराबर ईजी इंटू आई ए, और ईजी का वैल्यू है two five six point one three five into I A की जो वैल्यू है वो है आपका one zero two point two five. अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको जो है पावर डेवलप्ड मिल जाएगा two six one eight nine point eight zero watt. अगर इसी को किलो में करना है तो आप क्या कर सकते हो, वन थाउजेंड से डिवाइड कर दो तो ये आपका किस में हो जाएगा, किलो में चेंज हो जाएगा। तो वो आपका अगर रिक्वायरमेंट है तो आप उसको कर सकते हैं, अन्यथा उसको छोड़ दीजिए। तो ये तो आपका फर्स्ट प्रॉब्लम रिजॉल्व हो गया ना, ये आपकी फर्स्ट प्रॉब्लम थी। अब आपको यही काम जो है तब करना है जब वो मोटर की तरह जो है वो बिहेव करेगा और कितना पावर कंज्यूम कर रहा होगा, 25 किलोवाट ही कंज्यूम कर रहा होगा। तो हमको जैसे यहाँ लिखा था ना मशीन रन एज जनरेटर, वैसे ही लिखना पड़ेगा मशीन रन एज मोटर। तो देखिए मैंने लिख लिया मशीन रन एज मोटर और यहाँ पे डायग्राम भी बना लिया है। और यहाँ पे मोटर है तो मोटर के केस में करंट अंदर की तरफ फ्लो करेगी। तो देख लीजिए ये करंट का डायरेक्शन भी मैंने अंदर चेंज कर दिया है। आप ऊपर मैंने जनरेटर का डायग्राम दिखा दे रहा हूँ, इसमें देखिए करंट बाहर की तरफ जा रही है और यहाँ पर ये अंदर की तरफ जा रही है, ठीक है। तो ये है, और यहाँ ध्यान देना है कि यहाँ पे generated emf ना करके back emf कहते हैं और ईबी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पर जो पावर डेवलप का फॉर्मूला होगा वो होगा ईबी इंटू आई ए, क्योंकि पावर तो अभी भी आर्मेचर में ही डेवलप होगा, मैकेनिकल पावर, तो वो आर्मेचर का emf है ईबी और करंट कितना है आई ए, इसलिए ईबी इंटू आई ए। यानी कि अगेन हमको ईबी और आई ए की वैल्यू calculate करना पड़ेगा बट मोटर के केस में। तो अब यहाँ पर इस डायग्राम को देखो तो आई ए का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, I A is equal to I L minus I S H. देखिए यहाँ पर होता क्या ना, जल्दीबाजी में लोग गलती करते हैं, कहते हैं कि इस मशीन का मैं करंट तो आर्मेचर करंट निकाल ही चुका हूँ और डायरेक्ट फॉर्मूला लगा देते हैं। लेकिन ध्यान देना है कि ये जो आर्मेचर करंट आई ए की वैल्यू निकाला है वो जनरेटर के केस में निकाला है हम लोगों ने। अब हम लोग जो बात कर रहे हैं वो मोटर के केस में बात कर रहे हैं, तो हमें मोटर के केस का भी जो है calculate करना ही पड़ेगा, अन्यथा जो है आपका गड़बड़ हो जाएगा। तो ये चीज़ ज़रूर आपको ध्यान देना है, इसलिए मैंने ये डायग्राम बनाकर आपको ये फॉर्मूला भी दिखाया है। तो अब क्या हो जाएगा, अब यहाँ पे I L की वैल्यू देखिए क्वेश्चन में कहा ही है कि 25 किलोवाट जो है वो पावर कंज्यूम कर रहा है, तो यानी कि P अपॉन we, तो P का मतलब हो गया 25,000। तो अब हम यहाँ पे लिख देंगे कितना, twenty five thousand, twenty five thousand divided by आपका वोल्टेज कितना था, 250 था, तो 250 लिख दिया। और अब माइनस में V upon R S H, V का मतलब हो गया वोल्टेज है 250 और आर एस एच ना, आर एस एच की वैल्यू क्वेश्चन में अगर आप देखें तो क्वेश्चन में दी गई थी 100 ओम, तो वो 100 ओम हम यहाँ पर भी रख देंगे। तो 100 ओम हमने यहाँ पे रख दिया। अब इसको सॉल्व करेंगे तो वैल्यू मिलेगी 97.5 एम्पियर। तो ये आपको क्या मिल गया, आई ए की वैल्यू मिल गई। अब हम ई बी की वैल्यू calculate करेंगे। तो ई बी का फॉर्मूला क्या होता है, ई बी का फॉर्मूला होता है E B is equal to V minus I A into R A. तो वी की वैल्यू कितनी है, 250 माइनस आई ए हमारा आया है 97.5 into R A है 0.06। मैं आपको आर ए एक बार दिखा देता हूँ ना, आर ए की वैल्यू हम लोगों ने शुरू में लिखा था ना, दिया है क्वेश्चन में, तो 0.06, तो वही वैल्यू हम लोगों ने यहाँ पर भी कंसीडर किया है। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको वैल्यू मिल जाएगी E B is equal to two forty four point one five volt. तो ये हमको जो है वैल्यू ई बी की मिल गई है। अब इस तरीके से बड़े आसानी से जो है आपका ई बी की वैल्यू भी calculate हो गई है। अब हमें मेनली जो है पावर डेवलप्ड calculate करना था, तो हम यहाँ पे लिखेंगे पावर डेवलप्ड बराबर ई बी इंटू आई ए ना, पहले भी मैंने बताया था ई बी इंटू आई ए। तो ई बी का वैल्यू है two forty four point one five into I A की वैल्यू है 97.5, और इसको आप सॉल्व करोगे आप तो मिलेगा two three eight zero four point six two five watt. अगर इसको किलो में चेंज करना है तो आप 1000 से डिवाइड कर दीजिए तो किलो में भी चेंज हो जाएगा। तो इतना पावर आउटपुट जो है वो दे रहा है। तो देख रहे हैं बहुत सिंपल है, आपको बस थोड़ा स्टेप्स याद रखना है, ध्यान देना है, फॉर्मूले याद रखने हैं, और अगर डायग्राम याद रखते हैं तो आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा। और ये क्वेश्चन भी जो है यूनिवर्सिटी एग्जाम का ही पूछा हुआ है, ऑड सेम 2021-22 का पूछा हुआ क्वेश्चन है, और जो कि बहुत ही आसान है, बड़े आराम से आप 10 नंबर जो है गेन कर सकते हैं। मतलब अभी बात करें अभी के पेपर जो आपका 70 नंबर का होगा तो उसमें 10% यानी कि 7 नंबर आप बड़े आराम से गेन कर सकते हो। तो यही था आपका क्वेश्चन, बहुत सिंपल क्वेश्चंस आते हैं, आपको बस थोड़ा सा ध्यान देना है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।